स्वागत है आपका Divya Himachaltv में। मैं हूँ दीक्षा शर्मा। शाम के छह बज चुके हैं और प्रदेश की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। कई लेटेस्ट अपडेट्स आज इस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। देखिए, विशेष तौर से क्योंकि मंत्री विक्रमादित्य सिंह पर हर किसी की निगाहें बनी हुई है। अभी ये दिल्ली डटे हुए हैं, अगला शेड्यूल इनका किस तरह का रहेगा। दरअसल जब से इन्होंने अपनी फेसबुक प्रोफाइल से पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हटाया है, तब से लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं और ये भी माना जा रहा है कि कहीं अब बगावती सुर मंत्री विक्रमादित्य सिंह की ओर से भी तो नहीं दिखाए जाएंगे। और दिल्ली जाने से पहले बागियों से जिस प्रकार से इन्होंने मुलाकात की है, उसके बाद कई तरह की चर्चाएं अभी बनी हुई हैं। और फिलहाल इस पूरे संदर्भ में मुख्यमंत्री की ओर से क्या कहा जा रहा है, प्रतिभा सिंह ने क्या कहा है, मंत्री विक्रमादित्य सिंह कब तक शिमला लौट आई लौट आ पाएंगे, ये जानकारी भी हम आपको देने वाले हैं। अगली बात हम बागी एमएलएस को लेकर भी करेंगे, क्योंकि देखिए इस वक्त चर्चाएं तो इन एमएलएस को लेकर भी काफी ज्यादा बनी हुई है, लेकिन अगले कल इन्हें लेकर भी स्थिति स्पष्ट होने वाली है कि अगला कदम बागियों का क्या रहेगा। दरअसल स्थिति कैसे स्पष्ट होगी ये अपडेट हम आपको देंगे। भाजपा की ओर से भी क्योंकि दावा किया जा रहा है कि अब ये छह विधायक तो उनके हो गए हैं, लेकिन दूसरी ओर मुख्यमंत्री की ओर से हवाला ये दिया जा रहा है कि एक एमएलए ऐसे हैं जिन्होंने माफी मांगी है, उन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है और अगर बाकी विधायकों को भी पछतावा होता है तो उन्हें वापस से कांग्रेस में शामिल किया जा सकता है, इस पर सोच विचार हो सकता है। तो एक और तो देखिए बागी एमएलएज अपनी ही बात पर कहीं ना कहीं खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें राजेंद्र राणा ने साफ तौर पर यह कहा है कि अब वापस से कांग्रेस में नहीं जाएंगे, दूसरा घर जरूर बना सकते हैं। लेकिन मुख्यमंत्री की ओर से दावा कुछ और किया जा रहा है और भाजपा भी अब तो यहां पर नए नए दावे करते हुए नजर आ रही है। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की ओर से आज एक सम्मेलन में एक और नया दावा किया गया है। हालांकि सरकार बनाएंगे ये बात तो पहले से ये कह ही रहे हैं, लेकिन लोकसभा चुनावों को लेकर भी बड़ी स्टेटमेंट आज इनकी ओर से दी गई है। मंत्री जगत सिंह नेगी की ओर से पिछले कल को लेकर स्थिति स्पष्ट कर दी गई है। कैबिनेट में झगड़ा होने की अफवाह फैलाई गई थी, हालांकि अब जगत सिंह नेगी के बोल इस पर क्या रह रहे हैं, शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने क्या कहा था ये आपने पिछले कल सुन लिया था, लेकिन जगत सिंह नेगी का इस लड़ाई के बारे में क्या कुछ कहना है ये भी जानकारी हम आप तक पहुंचाने वाले हैं। शुरुआत मौसम से करना चाहेंगे, क्योंकि Himachal प्रदेश में आज और कल के लिए बारिश बर्फबारी का अलर्ट जारी किया गया है। ऊपरी क्षेत्रों में बर्फबारी का सिलसिला जारी है। देखिए नारकंडा और कुफरी में भी हल्की बर्फबारी हो चुकी है। इसी दौरान हाटू पीक में करीब दो फीट तक बर्फबारी दर्ज की गई है। हालांकि मौसम में जो बदलाव हुआ है उस वजह से तापमान में एक दफा फिर गिरावट आ गई है, लेकिन अगले कल भी मौसम अभी इसी तरह का बना रहेगा। ये मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से प्रेडिक्शन जारी की गई है। इसी बीच अच्छी बात यह है कि पर्यटकों की तादाद Himachal प्रदेश में बढ़ी है। ऊपरी क्षेत्रों में 10 फीसदी ऑक्यूपेंसी बढ़ चुकी है पर्यटकों की, यानी कि जहां 5 से 10 प्रतिशत ऑक्यूपेंसी चल रही थी वहां अब ये 35 फीसदी तक कमरे बुक करवाए जा रहे हैं। ये भी जानकारी होटलियर्स की ओर से दी गई है।
अगली बात अगर एक बस हादसे को लेकर करें तो टिकट से रोहड़ू आ रही बस फिसल गई थी, लेकिन गनीमत ये रही है कि सभी की जान बच गई, ये हम राहत भरी बात कह सकते हैं। देखिए, एक और घटना सामने आई है। ये राजधानी शिमला में ठंड से एक व्यक्ति की मौत हो गई है। दरअसल पिछले दो दिन से ये व्यक्ति रेलवे पार्किंग में भटक रहा था, घर से बाहर था, जिस वजह से सर्दी से काफी ज्यादा लग गई। पहले तो बेसुध हालत में ये गिर गया, फिर स्थानीय लोगों ने पुलिस को इसकी जानकारी दी। सदर थाना में ये केस दर्ज हो चुका है और गंभीर अवस्था में क्योंकि व्यक्ति पाया गया था तो इसे फौरन डीडीयू अस्पताल ले गए, जहां इसे मृत घोषित कर लिया गया। व्यक्ति की पहचान नहीं हो पाई है। ये himachal के बाहर का बताया जा रहा है और जो सदर थाना के एसएचओ हैं उनकी ओर से ये भी जानकारी दी गई है कि इनकी आयु 35 से 40 के बीच में है। हालांकि जल्द पता लगा लिया जाएगा कि व्यक्ति कहां से था और दो दिन से आखिरकार इस प्रकार से बाहर क्यों भटक रहा था। देखिए, मौसम के चलते कुछ एक जगहों पर आज बिजली गुल होने का मामला भी सामने आया है। राजधानी शिमला के विकासनगर शहर में भी बिजली गुल रही। कारण ये बताया जा रहा है कि विकासनगर में ही स्थित जो हरिहर मंदिर है वहां पर बिजली की लाइन टूट गई थी, जिसके बाद काफी देर तक लोगों को बिजली के बगैर रहना पड़ा। सर्दी काफी ज्यादा थी, हीटर्स ऑन नहीं हो पा रहे थे, मोबाइल भी चार्ज नहीं थे, तो एक तरह से कई परेशानियों से दो टुक वहां के लोगों को होना पड़ा। लेकिन अभी बिजली आ गई है और जो बिजली लाइन टूट भी गई थी उसे जल्दी ही ठीक करने का प्रयास हालांकि सुबह से ही किया जा रहा था, लेकिन पूरे दिन भर लाइट नहीं थी, जिस वजह से लोग बेहद ही परेशान रहे। अब आना चाहेंगे SMC पर। SMC का क्रमिक अनशन क्योंकि जारी है, इनकी बात करना इसलिए जरूरी है क्योंकि संख्या SMC की कम नहीं है, 2555 के करीब है और अभी ये पेन डाउन स्ट्राइक पर हैं, इनकी ओर से सेवाएं नहीं दी जा रही हैं। और अभी देखिए क्योंकि वार्षिक परीक्षाएं भी बच्चों की होनी है, ठीक उससे पहले सड़कों पर शिक्षकों का उतर जाना छात्रों के लिए भी एक बड़ी परेशानी है। तो शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने हाल ही में इनसे ये आग्रह किया था कि अपनी अपनी पेन डाउन स्ट्राइक ये वापस ले ले और दोबारा से छात्रों को पढ़ाने के लिए जाए, क्योंकि छात्रों को इनकी अभी बहुत ज़रूरत है, वार्षिक परीक्षाएं भी शुरू होने वाली है। इस बीच पेन डाउन स्ट्राइक SMC की ओर से वापस ले ली गई, लेकिन साथ ही साथ इन्होंने शर्त ये रखी कि भले ही पेन डाउन स्ट्राइक वापस ले रहे हैं लेकिन क्रमिक अनशन इनका जारी रहेगा, भले ही क्रमिक अनशन में तीन से चार लोग ही बैठेंगे। वो इसलिए क्योंकि जब तक रेगुलर पॉलिसी इनकी नहीं बन जाती ये पीछे नहीं हटने वाले हैं। और अब पिछले कल दो मार्च को जो कैबिनेट की बैठक हुई उससे ये काफी ज्यादा उम्मीद लगाकर बैठे थे। इन्हें लग रहा था हो ना हो इसमें रेगुलर पॉलिसी को लेकर कोई ना कोई फैसला ले लिया जाएगा या प्रारूप इनके साथ साझा होगा, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, जिसके बाद खुद को लेकर फिर ये ठगा सा महसूस कर रहे हैं और चेतावनी इनकी ओर से दे दी गई है कि अब मजबूरन इन्हें उग्र आंदोलन करना पड़ेगा। अभी शांतिपूर्वक ढंग से ये विधानसभा के बाहर आए थे, सचिवालय के बाहर भी भले ही परिवार समेत आए हों लेकिन शांतिपूर्वक ढंग से आए। इन्होंने सरकार के खिलाफ नारे तक नहीं लगाए हैं क्योंकि अभी तक इसी विश्वास में जी रहे हैं कि जल्दी ही इनकी पॉलिसी को लेकर कदम उठाया जाएगा, लेकिन अब देरी बहुत ज्यादा हो गई है, ये खुद को ठगा सा महसूस कर रहे हैं और जल्दी अगर पॉलिसी अभी भी नहीं बनती है तो ये उग्र आंदोलन करेंगे। दुर्गम क्षेत्रों में SMC ही शिक्षा प्रदान कर रहे हैं तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा स्थिति खराब होगी जब ये लंबे समय तक पेन डाउन स्ट्राइक पर जाएँगे। अभी कुछ दिनों के लिए ही गए थे, लेकिन हालात काफ़ी ज़्यादा खराब हो गए थे। बहुत सारे ट्राइबल क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर अपने विषय के साथ साथ दूसरे विषय भी ये पढ़ा लेते हैं। तो ये पूरी तरह से कैपेबल है, इसीलिए मांग उठा रहे हैं कि अन्य शिक्षकों की तर्ज पर इन्हें भी सुविधाएँ दी जाएँ। देखिए, जल रक्षकों की ओर से भी एक दफा फिर मांग रखी गई है और इनका जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है वो कॉन्ट्रैक्ट पर आने का जो समय है वो लगभग 12 साल का है। 12 साल इन्हें अपनी सेवाएँ देनी पड़ती है, फिर कॉन्ट्रैक्ट पर इन्हें लिया जाता है। लेकिन शिकायत ये है कि बहुत सारे जल रक्षकों ने अपने ये 12 साल पूरे कर लिए हैं, उसके बावजूद भी उन्हें कॉन्ट्रैक्ट पर नहीं लिया जा रहा। दूसरी बात ये इन्होंने रखी है कि पिछले बजट सेशन में इन्हें आश्वासन ये दिया गया था उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री की ओर से कि बारह साल से घटाकर ये अवधि दस साल कर दी जाएगी। हालाँकि ये आठ साल की मांग कर रहे थे, लेकिन डेप्यूटी सीएम का ये कहना था कि बारह से घटाकर इसे 10 साल ज़रूर किया जा सकता है। फिर 10 साल बाद ही ये कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पर आ पाएँगे। लेकिन अभी तक ये मांग इनकी पूरी नहीं हो पाई है, केवल आश्वासन दिया, उसके बाद तकरीबन एक साल गुजर गया है। तो आखिरकार कब सरकार इन पर ध्यान देगी, सवाल इन्होंने ये पूछा है और जल्दी ही ये भी अब आंदोलन करने पर मजबूर हो रहे हैं। हालाँकि चेतावनी तो हर वर्ग की ओर से ही दी जा रही है, लेकिन रिएक्शन उस पर हमें कोई भी सामने नजर नहीं आ रहा है। और अभी तो वैसे ही लोकसभा चुनाव होने हैं, ठीक उससे पहले मार्च के इसी फ़र्स्ट या सेकंड वीक में आचार संहिता लगने वाली है, तो मुश्किलें और ज़्यादा इन वर्गों की बढ़ जाएँगी क्योंकि इंतजार बढ़ जाएगा, फिर लोकसभा चुनाव तक का इंतजार करना होगा, उसके बाद ही इन वर्गों की डिमांड्स पर भी कुछ हो सकता है। और जिस तरह की खलबली अभी देखिए सरकार में मची हुई है, उसमें तो बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा है कि कोई फैसला किसी वर्ग के लिए लिया जाए। आठ हजार के करीब मल्टीटास्क वर्कर्स है, नाराजगी इनकी ओर से भी जताई गई है क्योंकि हर वर्ग का मानदेय या वेतन बढ़ाने का फैसला बजट में हुआ, लेकिन इनकी फिर अनदेखी हो गई। शिक्षा विभाग में अपनी सेवाएँ ये दे रहे हैं और आरोप इनकी ओर से ये लगाया जा रहा है कि पार्ट टाइम वर्कर्स के तौर पर इन्हें रखा गया था, लेकिन दैनिक भोगी के समान ही ये, ये वहां पर कार्य कर रहे हैं। सुबह नौ बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक काम करते हैं और वेतन इन्हें बारह महीने के बजाय दस महीने का ही दिया जाता है, वो भी कटकटाकर इनकी सैलरी आ रही है। तो इनका पहले तो वेतन बढ़ाया जाए पूरे बारह महीने का और इन्हें यहाँ पर वेतन मिलना चाहिए। दूसरी बड़ी बात, दो समय दो साल के कार्यकाल के बाद इन्हें दैनिक भोगी का दर्जा दिया जाए, ये भी मांग इन्होंने रखी है। SMC से हटाकर शिक्षा विभाग के अधीन इन्हें लिया जाए और 10 मेडिकल लीव की सुविधा भी प्रदान की जाए। अभी पाँच हजार छह सौ पच्चीस रुपए ये वेतन ले रहे हैं, इसमें बढ़ोतरी की जानी चाहिए, मांग यहाँ पर मल्टीटास्क वर्कर्स ने रखी है। देखिए, ये स्वास्थ्य विभाग से संबंधित अगली जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं। स्वास्थ्य विभाग के निदेशक की सदस्यता यूनियन से रद्द कर दी गई है। ये चिकित्सक अधिकारी संघ है जिन्होंने सर्व सहमति से ये फैसला लिया है कि अब जो स्वास्थ्य निदेशक है यूनियन से उनकी सदस्यता को रद्द कर दिया जाएगा। उसके पीछे भी एक बड़ा कारण है। हालाँकि इससे पहले आपको ये बता देते हैं कि जो मांग उठाई है सरकार से चिकित्सक अधिकारी संघ ने, उसमें यह भी कहा है कि जल्द से जल्द स्थायी स्वास्थ्य निदेशक इन्हें दिया जाए।
और ये भी फैसला इन्होंने ले लिया है कि कोई भी निर्देश अगर स्वास्थ्य निदेशक की ओर से अभी इन्हें दिया जाएगा, मौजूदा समय में जो स्वास्थ्य निदेशक हैं तो उस निर्देश के तहत ये कोई भी कार्य नहीं करेंगे, यानी कि कोई भी बात ये स्वास्थ्य निदेशक की अब नहीं सुनने वाले हैं और इसीलिए यूनियन से बाहर भी उन्हें कर दिया गया है। सदस्यता रद्द इसलिए की गई क्योंकि हाल ही में जब स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धनीराम शांडिल से ये मिले थे तो उस वक्त स्वास्थ्य निदेशक ने इस बात से इनकार कर दिया कि ये भी इस यूनियन के सदस्य हैं। तो इस वजह से बैठक फिर यहाँ चिकित्सक अधिकारी संघ ने की और यूनियन से बाहर करने का डिसीजन इन्हें लिया गया है। साथ ही ये फैसला ले लिया है कि इनकी कोई भी बात नहीं सुनेंगे और सरकार से भी मांग रखी है कि जल्द से जल्द स्थायी स्वास्थ्य निदेशक इन्हें चाहिए। इससे पहले की शिकायत भी यहाँ यूनियन की ओर से ये की गई है कि जब 13 फरवरी को मुख्यमंत्री सुक्खू से ये यूनियन मिली थी तो उस उसके बाद मिनट्स ऑफ मीटिंग का ये इंतजार ही करते रहे और फिर बहुत दिनों बाद स्वास्थ्य निदेशक की ओर से एक पेज व्हाट्सएप के माध्यम से भेजा जाता है जिसमें ना तो विभाग की मोहर थी और ना ही कोई संख्या थी। तो एक तरह से फॉर्मेलिटी की गई और मेल पे भी वही पेज यूनियन को भेज दिया गया था मिनट्स ऑफ मीटिंग का। ऐसी लापरवाहियां पहले भी बहुत सारी सामने आई हैं और कई परेशानियों से इन्हें रूबरू होना पड़ता है क्योंकि स्वास्थ्य निदेशक ही चिकित्सक अधिकारी संघ की बात सरकार तक नहीं पहुंचा रहे हैं और ना ही इनका कोई साथ दे रहे हैं, इसलिए यूनियन से इनकी सदस्यता रद्द कर दी गई है। <clears throat> देखिए, जेओआईटी पोस्ट कोड 817 पर भी आज अपडेट लेकर आए हैं क्योंकि आज कवरेज के लिए मीडिया वहां पहुंची थी तो अपना दुख व्यक्त करते हुए ये अभ्यर्थी नजर आए, जिसमें इनकी ओर से ये कहा गया है कि पहले पूर्व जयराम सरकार में जब किसी भी कमेटी का गठन होता था तो मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से ही ये कहा जाता था, जब सुखविंदर सिंह सुक्खू अपोजिशन में थे तो यही कहते हुए नजर आते थे कि जब किसी काम को डिले करना हो तो कमेटी बना दी जाती है, लेकिन उसी मार्ग पर अब खुद भी मुख्यमंत्री सुक्खू चल रहे हैं। रोजगार देना तो दूर की बात है, यहां मिलने तक अभ्यर्थियों से मुख्यमंत्री नहीं गए, चौड़ा मैदान तक भी पहुंचे, लेकिन उसके बावजूद भी उसी स्थान पर क्योंकि अभ्यर्थी बैठे हैं तो मिलना तक मुख्यमंत्री ने जरूरी नहीं समझा। दूसरा ये भी आज एक आरोप भी कह सकते हैं और ये भी बात इनकी ओर से कही गई है कि शिकायत एक तरह से इन्होंने करनी चाहिए है क्योंकि उम्मीदें बहुत सारी थी कि जल्द से जल्द इनका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, लेकिन मुख्यमंत्री इनसे मिलने नहीं गए, रिजल्ट अभी तक घोषित नहीं किया है। और सवाल अभ्यर्थियों ने डेप्यूटी सीएम से भी किया है कि अब तो वो शिमला लौट आए हैं, तकरीबन एक हफ्ते का समय हो गया है, तो कैबिनेट सब कमेटी की बैठक कब तक होगी? ये कमेटी की अभी तक पहली बैठक भी नहीं हो पाई है, कितना ज्यादा इंतजार अब इन्हें और करना होगा? कब कब आती ठंड है शिमला में और इसी ठंड में इन्हें जमीन पर सोना पड़ रहा है, दो चार कई समस्याओं से इन्हें होना पड़ रहा है और इनके अभिभावक भी बहुत ज्यादा परेशान हो गए हैं। तो जल्दबाजी अब इनका रिजल्ट घोषित करने में दिखाई जानी चाहिए थी, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। कमेटी को लेकर भी इन्होंने शिकायत की है और साथ ही साथ दूसरी बात इन्होंने ये कही है कि कम से कम मिलने के लिए तो मुख्यमंत्री इनसे आ सकते थे और जिन विधायकों ने आवाज भी उठाई उनके साथ भी दुर्व्यवहार किया जा रहा है सरकार की ओर से। आज ये भी बेरोजगार युवा कहते हुए नजर आए हैं। हालांकि मंशा एक तरह से रिजल्ट घोषित करने की नहीं लग रही है सरकार की, ये बात भी आज आज बेरोजगार युवाओं ने कह दी है। पहले काफी ज्यादा शांतिपूर्वक ढंग से ये पेश आ रहे थे, लेकिन अब इनके सब्र का बांध टूट चुका है और जिस हिसाब की कपकपाती ठंड शिमला में इस वक्त है तो देखिए किसी का भी सब्र टूट सकता है। आ, कई तरह की बीमारियों से ये ग्रस्त हो गए हैं इस तरह की ठंड में जमीन पर सोकर, और बर्फीले तूफान सुबह से लेकर शाम तक शिमला में चल रहे हैं, लेकिन एक तरपाल के नीचे इन्हें दिन रात गुजारा करना पड़ रहा है और अब तो अपना खर्चा पूरा करना भी इनके लिए काफी ज्यादा मुश्किल हो गया है। देखिए, एरियर पर दो नए सुझाव कर्मचारियों की ओर से दिए गए हैं। ये अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ है। पहले तो इन्होंने आभार व्यक्त किया है मुख्यमंत्री का, क्योंकि चार फीसदी डीए की किस्त की अधिसूचना जारी कर दी गई है, तो इसके लिए आभार किया गया है और इस फैसले का स्वागत भी किया है सरकार के। लेकिन दूसरी बड़ी बात इनकी ओर से ये कही गई है कि एरियर का भुगतान भी जल्दी होना चाहिए। 2016 से इनका एरियर बकाया है। इसके लिए दो नए सुझाव कर्मचारियों की ओर से ये दिए गए हैं कि या तो पांच किस्तों में इन्हें एरियर का भुगतान कर दिया जाए और अगर ऐसा संभव नहीं है तो प्रति माह पांच से दस फीसदी एरियर वेतन के साथ इन्हें दिया जाए। इससे सरकार पर अतिरिक्त ज्यादा भार भी नहीं पड़ेगा और दो साल में ही ये सभी कर्मचारी अधिकारी इससे निपट भी जाएंगे। तो दोनों सुझावों में से अब सरकार कौन सा मानती है ये देखना होगा। अभी डीए की तो देखिए चार फीसदी की एक किस्त देने का वायदा हो गया है, अधिसूचना भी जारी हो गई है, लेकिन इसके बाद एरियर को लेकर जिस हिसाब के सुझाव दिए जा रहे हैं, विशेष तौर से ये कि प्रति माह वेतन के साथ दस से पंद्रह फीसदी एरियर का भुगतान किया जाए, तो सरकार इस सुझाव को किस तरह से देखती है ये हमें देखना होगा। अब पॉलिटिकल सिनेरियो पर आना चाहेंगे, क्योंकि मंत्री विक्रमादित्य सिंह डटे हुए हैं अभी भी दिल्ली में और इंतजार इनका हो रहा है शिमला में। शिमला में इसलिए हो रहा है क्योंकि कई तरह की चर्चाएं बनी हैं। पहले बागियों से इन्होंने मुलाकात की, फिर मुलाकात करने के बाद दिल्ली के लिए रवाना हो गए। हालांकि ये भी यहाँ पर कहा जा रहा है मुख्यमंत्री की ओर से कि उन्हें बताकर ही ये बागियों से मुलाकात करने गए थे और अब उनसे बात करने के बाद या किस तरह की फीडबैक उन्होंने दी है उसे हाईकमान के समक्ष रखने वाले हैं। हाईकमान में ये कांग्रेस प्रभारी राजीव शुक्ला से मिल सकते हैं और जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है कांग्रेस के मल्लिकार्जुन खड़गे, उनसे भी मुलाकात करने वाले हैं। ये दोपहर तक यूं तो शेड्यूल के मुताबिक मुलाकात करने वाले थे, लेकिन ये मुलाकात अभी तक हो नहीं पाई है और इसके बाद आज शाम को ही इन्हें शिमला लौटना था, लेकिन अब कल ही लौट पाएंगे क्योंकि अभी तक मुलाकात ही नहीं हो पाई है। बागियों की ओर से क्योंकि एक ही बात कही जा रही है कि या तो लीडरशिप बदल दी जाए या फिर अब उनकी वापसी कांग्रेस में नहीं होने वाली है। अगर वापसी चाह रही है कांग्रेस हाईकमान भी उनकी, तो फिर लीडरशिप में बदलाव होना चाहिए। यही बात दोबारा से मंत्री विक्रमादित्य सिंह के पास भी बागी विधायकों ने रखी है और अब ये पूरी फीडबैक कांग्रेस हाईकमान के समक्ष मंत्री किस तरह से रखते हैं ये हमें देखना होगा, क्योंकि चर्चाएं तो कई तरह की बनी हुई हैं और सोशल मीडिया पर अपनी फेसबुक प्रोफाइल से जैसे कि पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हटा दिया गया है विक्रमादित्य सिंह की ओर से, तो आखिरकार वो क्यों किया गया? एक कारण ये भी हो सकता है कि अभी हाल ही में अपने इस्तीफे की उन्होंने बात की थी।
तो उसके बाद भी ये इस तरह का कदम उठा सकते हैं। फिर हालांकि ज्वाइंट कॉन्फ्रेंस कर दी गई थी ओक ओवर में, जिसमें कि विक्रमादित्य सिंह, प्रतिभा सिंह भी मुख्यमंत्री सुक्खू के साथ बैठी थी। तो उसके बाद सब कुछ ठीक हो गया है, ये मुख्यमंत्री दावा जरूर कर रहे हैं, लेकिन प्रतिभा सिंह की ओर से जो बोल सामने आ रहे हैं वो काफी ज्यादा तीखे तेवरों में नजर आ रही हैं, तीखे अंदाज हैं और इसके अलावा जो स्टेटमेंट की जा रही है वो भी एक तरह से हम नेगेटिव कह सकते हैं। सरकार के पक्ष में कम ही उनकी ओर से अभी स्टेटमेंट की जा रही है। प्रतिभा सिंह का ये मानना है कि जो छह विधायकों को डिस्क्वालीफाई किया गया है वो भी एक गलत डिसीजन था, जल्दबाजी में ये निर्णय लिया गया और अभी भी अपनी इसी बात पर वो अड़ी हुई हैं। अगली बात अगर बागी विधायकों को लेकर करें तो अगले कल देखिए स्थिति इन्हें लेकर भी स्पष्ट हो जाएगी कि आखिरकार क्या होगा, ये भाजपा में जाएंगे या कांग्रेस में वापसी करेंगे या फिर राजेंद्र राणा के मुताबिक कोई तीसरा नया घर बनाने जा रहे हैं। दरअसल अगले कल स्थिति इसलिए स्पष्ट होगी क्योंकि ये कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। दो ऑप्शंस हैं, या तो हाई कोर्ट जाएंगे या फिर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। लेकिन अगर देखिए ये कोर्ट का दरवाजा नहीं खटखटाते हैं तो ये बात यहाँ पर क्लियर हो जाएगी कि ये फिर लोकसभा चुनावों के साथ ही उपचुनाव लड़ने के मूड में हैं, अगर कोर्ट का दरवाजा नहीं खटखटाया। और अगर खटखटाते हैं तो फिर ये लड़ाई लंबी चलेगी, लाजमी सी बात है, क्योंकि सदस्यता इनकी रद्द कर दी गई है। यहाँ देखिए क्योंकि जो दल बदल कानून है उसके तहत ही ये निर्णय इन पर लिया गया है। और अब मुख्यमंत्री की ओर से ही ये कहा जा रहा है कि किसी भी विधायक को कोई पछतावा होता है तो उसे माफी देने पर विचार किया जा सकता है। एंटी डिफेक्शन लॉ में इसके लिए प्रावधान भी देखे जाएंगे। तो अब अगला कल ये डिसाइड करने वाला है कि नई रणनीति छह विधायकों की क्या रहने वाली है। जो छह बागी विधायक हैं ये आखिरकार करने क्या वाले हैं। जो राजेंद्र राणा की ओर से कहा जा रहा है कि नया घर बनाएंगे, क्या उसी बात पर अब चलते हुए ये नजर आएंगे, या फिर भाजपा की ओर से जो दावा किया जा रहा है कि ये छह विधायक अब उनके हैं, स्थिति कुछ उस तरह से नजर आने वाली है। लेकिन एक बात तय है, अगर देखिए कोर्ट नहीं जाएंगे तो फिर ये समझ लीजिए कि उपचुनाव लड़ने के मूड में छह के छह विधायक हैं। तो फिर अगली रणनीति एक तरह से इनकी ओर से यहां पर तैयार की जाएगी। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की ओर से आज देखिए दावा किया गया है। हालांकि ये दावा पहले भी कर चुके हैं कि एक बार फिर से यहाँ Himachal प्रदेश में भाजपा की ही सरकार बनने वाली है और कांग्रेस की सरकार गिरने वाली है, लेकिन इसी के साथ साथ लोकसभा चुनावों को लेकर भी इनकी ओर से दावा किया गया है। ये शिमला त्रिदेव सम्मेलन था आज और इसे ही संबोधित करते हुए इनकी ओर से ये कहा गया कार्यकर्ताओं को कि किसी भी हालत में लोकसभा चुनाव में जीत हासिल करनी है Himachal प्रदेश में, ताकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब तीसरी बार फिर से प्राइम मिनिस्टर बन सके और इसके लिए 400 सीटों का लक्ष्य भी पूरा करना है। तो कार्यकर्ताओं को एक तो इन्होंने ये नसीहत दी और दूसरी बड़ी बात ये कही कि अभी Himachal प्रदेश में भी जो पॉलिटिकल सिनेरियो चल रहा है उसके लिए भी अलर्ट रहने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि एक और कांग्रेस के विधायक बागी हो रहे हैं, मंत्री इस्तीफे दे रहे हैं और कैबिनेट में लड़ाइयाँ हो रही हैं। तो परिस्थितियाँ ठीक नहीं हैं, इन परिस्थितियों को देखते हुए अलर्ट मोड पर रहने की आवश्यकता है। कभी भी कांग्रेस की सरकार गिर सकती है और उसके बाद फिर से वही दावा क्योंकि ये करते नजर आए हैं कि मिशन लोटस को सक्सेस मिलने वाली है। हालाँकि मुख्यमंत्री सिरे से नकार रहे हैं इस दावे को। बार बार मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से ये कहा जा रहा है कि पांच साल के लिए कांग्रेस की सरकार बनी है और अपने पांच साल पूरे करके ही जाएगी, उससे पहले कोई भी मिशन लोटस यहां पर सक्सेसफुल नहीं होने वाला है। तो ये नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की ओर से जो आज दावे किए गए हैं, फिर चाहे लोकसभा चुनावों को लेकर कहा गया हो या मिशन लोटस के सक्सेस होने को लेकर उन्होंने कहा हो, उससे संबंधित अपडेट हम आपके लिए लाए थे। अब आना चाहेंगे मंत्री जगत सिंह नेगी पर। देखिए, कल काफी ज्यादा हलचल कैबिनेट में मच गई थी, क्योंकि बात बाहर ये आई थी कि शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर और जगत सिंह नेगी के बीच कोई लड़ाई हुई है। इस बात को जगत सिंह नेगी ने नकार दिया है और ये भी कहा है जो इस तरह की अफवाहें फैला रहे हैं उन पर कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि कल कोई लड़ाई नहीं हुई थी, बल्कि पहले से ही उनका टूर बना हुआ था और शिमला से बाहर उन्हें जाना था। जो कैबिनेट बैठक है वो 12 बजे यहाँ शुरू होने वाली थी, लेकिन साढ़े बारह से पौने एक बजे तक का समय हो गया था, जिस वजह से वो लेट हो गए थे और बीच कैबिनेट से ही उठकर उन्हें जाना पड़ा, क्योंकि टूर पहले से उनका शेड्यूल था। लेकिन कुछ लोग अफवाह फैलाने का काम कर रहे हैं और उन पर कार्रवाई भी की जाएगी। कानूनी कार्रवाई ऐसे प्लेटफॉर्म्स पर भी की जा सकती है जिन्होंने वो वीडियोस चलाई, क्योंकि वीडियोस को तोड़ मरोड़ कर पेश करने की कोशिश की गई है और कुछ प्लेटफॉर्म ऐसे थे जिन्होंने टेक्स्ट पोस्ट डाल दिए थे अपने अपने पेज पर, तो अब ऐसे लोगों पर एक्शन लिया जाएगा। देखिए, बैच वाइज भर्ती में क्या हुआ, आज ये सुबह जब हम लाइव दे रहे थे रिज मैदान से, उस वक्त भी हमारे पास कमेंट्स आ रहे थे। टीजीटी, जेबीटी और शास्त्री, ये तीन वर्ग है जिनकी बैच वाइज भर्ती होनी है। और ये बात देखिए पिछले कल कैबिनेट में भी रखी गई है, हालाँकि इनफॉर्मल डिस्कशन इस पर हुई थी, एजेंडा नहीं गया था। तो इसमें कैबिनेट में ये बात क्लैरिटी के तौर पर रख दी गई है कि टीजीटी की लिस्ट तो जारी भी हो सकती है, लेकिन जेबीटीज और शास्त्री के लिए कोर्ट की अनुमति लेनी होगी। तो अब यहाँ महाधिवक्ता की ओर से एप्लीकेशन दायर की जाएगी, कोर्ट में इस पर अनुमति ली जाएगी और कोर्ट का रुख देखते हुए फिर अगला कदम इसमें उठाया जाएगा। तो टीजीटीज को लेकर फिर यहाँ पर बैच वाइज भर्ती में जल्दबाजी की जा, की जा सकती है, लेकिन बात अगर जेबीटी और शास्त्री की करें तो इन्हें थोड़ा सा इंतजार अभी करना होगा। अगली बात देखिए, केंद्रीय विश्वविद्यालय के धर्मशाला कैंपस को लेकर करना चाहेंगे इसमें, क्योंकि नया ट्विस्ट अब सामने आ गया है। राज्य सरकार ने कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन और एनपीवी के बदले 30 करोड़ केंद्रीय वन मंत्रालय को चुकाने हैं, तभी यह जमीन ट्रांसफर होगी। लेकिन योजना विभाग ने अब इस अमाउंट को दोबारा से कैलकुलेशन करने के लिए कहा है। शिक्षा विभाग को अब वन विभाग से दोबारा रिपोर्ट लेनी होगी। धर्मशाला कैंपस का यह वही विवाद है जिसे लेकर सुधीर शर्मा ने बार बार इस बजट सेशन में भी अपनी बात रखी थी। हालांकि जवाब उन्हें दिया जा रहा था, लेकिन अब सुधीर शर्मा भी देखिए एक तरह से बागी हो गए हैं और कई तरह की चर्चाएं भी सामने आ रही हैं, स्टेटमेंट्स भी उनकी ओर से दी जा रही है। तो सरकार ने भी अब इस मामले में एक तरह से जल्दबाजी दिखाई है। तो अभी तक का पॉलिटिकल सिनेरियो किस तरह का बना है, ये जानकारी हमने आपको दी है। मुख्यमंत्री सुक्खू का क्या कहना है, फिर दूसरी ओर मंत्री विक्रमादित्य सिंह है जिन पर हर किसी की निगाहें बनी हुई हैं और जब शिमला लौटेंगे तभी स्थिति स्पष्ट हो पाएगी कि आखिरकार उनके दिलो दिमाग में चल क्या रहा है। ये इसलिए क्योंकि बागी विधायकों से मिलने वो गए, वो भी कैबिनेट छोड़ के। हालांकि अगले दिन फिर मुख्यमंत्री ने दावा कर दिया कि उन्हीं से पूछ कर गए हैं। तो ये रही विक्रमादित्य सिंह की बात। तीसरी ओर प्रतिभा सिंह है जो कि तीखे तेवरों में ही अभी तक नजर आ रही हैं। तो आखिरकार अपनी ही पार्टी को घेरती हुई वो क्यों नजर आ रही है, ये भी बड़ा सवाल है। चौथी ओर देखिए एक और एंगल सामने आ गया है जहां पर कुछ एक विधायकों को नई जिम्मेदारियां दी जा रही है, एस्कॉर्ट उनके साथ लगाई जा रही है, कैबिनेट रैंक उन्हें मिल रहे हैं। तो ये फैसला क्यों लिया जा रहा है? राजेंद्र राणा की ओर से कहा जा रहा है कि जैसे ही मुख्यमंत्री को ये भनक लग रही है कौन सा विधायक उनके संपर्क में है, तो उसकी सिक्योरिटी बढ़ाई जा रही है ताकि उन पर नजर रखी जा सके। तो अभी तक का पॉलिटिकल सिनेरियो इतना ही कहता है। फिर मिलेंगे नई खबर के साथ, देखते रहिए Divya Himachal TV. धन्यवाद।